अगर आपने Khadya Suraksha Yojana का फॉर्म भर रखा है तो इस फॉर्म का स्टेटस चेक करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके बिना आपको पता नहीं चल पाएगा कि आपका फॉर्म अप्रूव हुआ या नहीं, कहीं आपका फॉर्म वापस तो नहीं आ गया है किसी कमी की वजह से, या फिर फॉर्म अप्रूव होगा तो कब तक आपको गेहूं मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ये सब कुछ जानने के लिए आपको फॉर्म का स्टेटस चेक करना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए आप अपनी ई मित्र आईडी को लॉगिन करेंगे। आपने जिस भी ई मित्र धारक के पास फॉर्म भरवाया है उसके पास जाकर आप स्टेटस चेक करवा सकते हैं। इस तरह से ई मित्र आईडी को लॉगिन करना होता है। ई मित्र आईडी के डैशबोर्ड पे आने के बाद यहाँ पर सर्विसेज पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक सर्विस मिलेगी, service work flow for application service है। आपको इस वाले ऑप्शन का चुनाव करना है। इस ऑप्शन का चुनाव करने के बाद यहाँ पर आपको एक डेट सेलेक्ट कर लेनी है जिस डेट के बाद आपने फॉर्म भरा है। यानी कि उदाहरण के लिए मान लीजिए हमने एक तारीख के बाद जितने भी फॉर्म भरे हैं वो सभी भरे हैं, तो यहाँ पर हम एक तारीख को सेलेक्ट कर लेंगे। तो आप अपने हिसाब से कोई भी यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लीजिए जिस डेट के बाद आपने फॉर्म भरा हो। उसके बाद यहाँ पर आप कब तक के फॉर्म देखना चाहते हैं वो डेट सेलेक्ट कर लीजिए। तो चलिए हम यहाँ पर एक आज की डेट सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर इन दो डेट के बीच में हमने जितने भी फॉर्म भरे होंगे वो सभी आ जाएंगे। फेच पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने सभी फॉर्म आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो मैं यहाँ पर काफ़ी सारे फॉर्म है, लेकिन एक फॉर्म के बारे में मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। यहाँ पर ये फॉर्म देखिए, ये खाद्य सुरक्षा का फॉर्म है और ये सबमिट हो चुका है और यहाँ पर एप्लीकेशन सबमिटेड लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पर इसका आप अगर करंट स्टेटस चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा। यहाँ पर एप्लीकेशन सबमिटेड लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब इसमें कोई भी हलचल नहीं हुई है। ये दो लेवल पर अप्रूव होगा। दो लेवल पर अप्रूव होने का मतलब है इसे दो अधिकारी पास करेंगे। पहले अधिकारी के पास जाएगा, वो जांच करेगा और अगर उसे सही लगता है सब कुछ तो वो सेकंड लेवल पर भेज देगा और सेकंड लेवल पर जैसे ही अप्रूव हो जाएगा तो यहाँ पर अप्रूव लिखा हुआ आ जाएगा। अगर फर्स्ट लेवल पर अप्रूव होगा तो यहाँ पर फर्स्ट लेवल अप्रूव लिखा हुआ आएगा और सेकंड लेवल पर अप्रूव होते ही यहाँ पर अप्रूव लिखा हुआ आ जाएगा। उसके बाद आपको गेहूं मिलना स्टार्ट हो जाएगा, उसी महीने से आप गेहूं ले सकेंगे अगर यहाँ पर अप्रूव लिखा हुआ आ जाता है तो। लेकिन अगर आपके फॉर्म में कोई भी कमी आ जाती है तो यहाँ पर बैक टू सिटीजन लिखा हुआ आएगा और आपका फॉर्म ई मित्र धारक के पास वापस आ जाएगा। ई मित्र धारक उसके बाद यहाँ से सिलेक्ट करके और उसमें जो भी कमी होगी वो सुधार करेगा और जो भी डॉक्यूमेंट की कमी होगी वो डॉक्यूमेंट लगाकर दोबारा से फॉर्म सबमिट कर देगा। तो इस तरह से यहाँ पर इसका करंट स्टेटस चेक करना होता है। अगर अब मैं आपको सच बताऊं तो अगर फर्स्ट लेवल पर आपका फॉर्म अप्रूव हो जाता है तो 80% चांस बन जाते हैं कि आपका सेकंड लेवल पर भी फॉर्म अप्रूव हो जाएगा। बाकी ज़्यादातर जो ऑब्जेक्शन होते हैं वो फर्स्ट लेवल पर ही आते हैं। बाकी दिक्कत क्या है कि लंबे टाइम से यहाँ पर फॉर्म एप्लीकेशन सबमिटेड ही लिखा हुआ आ रहा है, फॉर्म में कोई हलचल नहीं हो रही। तो जहाँ तक मुझे पता चला ये कहा जा रहा है कि अभी तक जांच शुरू नहीं हुई है। जैसे ही फॉर्म की जांच शुरू होगी फॉर्म अप्रूव होना स्टार्ट हो जाएंगे। बाकी ये फॉर्म अप्रूव क्यों नहीं हो रहे हैं, भ्रष्टाचार किस लेवल तक फैल चुका है, ये सर्विस बंद होने के बाद ई मित्र धारकों की शामत किस तरह से आने वाली है, इसके बारे में एक अलग से कंप्लीट वीडियो बनाकर बात करेंगे। वीडियो जल्दी इसी चैनल पर आने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इस वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। बाकी आप अगर खुद से बिना ई मित्र आईडी के ऑनलाइन स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, उसका भी तरीका है, मैं आपको जल्दी उसके लिए अलग से वीडियो बनाकर बता दूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।